जिन किसानों के वहां पे जमीने हैं, उनकी 40% जमीन सरकाल ले रही है, एक करोड रुपीज है यहां पे, एक भी घागा, और अभी लाइक मेज, मैंने ये इन्वॉलप तेयार करे है, ये एप्लिकेशन, ये काईदा आ गया, तो किसान को फासी खाने के अलाब, असलाम सरकार किसानों को लूट रही है, किस तरह किसानों को रास्ते पे ला रही है, किस तरह ये सरकार किसान विरोधी काम कर रही है, देखो, अभी क्या चल रहा है, मुंबई में अपलाय हो गया, एहम्दाबाद में अपलाय हो गया, राजकोर्ट में भी अपलाय हो गया, जुना तिर्चे जो मन पड़ा वैसे रस्ते निकाल दिये बड़े बड़े 75 फीट के रस्ते जिनके घर है उनके घर चले गए जिनके प्लोट्स उनके प्लोट्स चले गए जिनकी जमीने सब्स मेरी जमीन है वहाँ पे किसी ने सरकर ने किसी तरह का एक गार्डन डाल दिया तो मेरी कि जहां हैं वहां से खेंगे अब उस जमीन पे मेरा बोलवेर हां मेरा घर हे उसका क्या चाहिए तो यहां बेंक ज़पार के वहां है तो यहां है तुच को आधा वेनगी मैं मैं पेसा दे रही आधा एक हमें पेसा दे रही हैं एक बीम्द्टेश songs एक बूर्च सामने से सरका रेसिडेंट एंड फार्मर्स ओफ चांचड़ा विलेज जिसको अंग्रेजी में कहते है बेटरमेंड चार्ज इतना काला काईदा और जिन जिन किसानों के वहाँ पे जमीने हैं उनकी 40% जमीन सरकाल ले रही है वहाँ पे वो स्कूल बनाएंगे हुस्पिटल बनाएंगे ये करेंगे वो करेंगे लेकिन इसमें किसान का फायदा कहा तो ये व्लोग बड़ा ही मतलब इस टोपिक के बारे में ज्यादा तो लोगों को नहीं पता तो मैंने सोचा कि व्लोग बना के आप लोगों को एजुकेट कर लो तो हमने क्या करा हम सब किसान ने इकटा करके जो अर्बन डेवलोप्मेंट बोर्ड है इस शहर का वहाँ पे हमने एप्लिकेशन दी और बहुत कुछ चीज़े करें अब देखो जो जमीने शहर के पास होती है उनकी किमत करोडों में होती है और यहाँ पे जमीन की किमत पर्ट फॉर एक्जाम पर हाइपोथेटेकली मान लेते हैं एक करोड रुपीज है यहाँ पर एक बिगा का तो किसी के पास अगर दस बिगा जमीन है तो सरकार चालीस पर प्रतिश्वत मतलब चार बिगा जमीन ले रही है वहाँ पे रस्ते निकलेंगे होस्पिटले बनेंगी कु कितना बड़ा नुकसान है किसान भाइयों के लिए एंड यू गाइज हैव नो आइडिया के यह काले काईदे हर बड़े शेहर में अप्लाइब हो चुके और अभी लाइक में मैंने यह इनवॉलप तेयार करें यह एप्लिकेशन से जो मैं अलग-अलग हर को देने वाला हूं एक एप्लिकेशन में देने वाला हूं यहां के जुनागट शेहर के चेर्मेंड जुड़ा ओफिसर जुड़ा मतलब जुनागट अर्बन डेवलप्मेंट उथराइज समकते हैं जो यह विकास के काम करते हैं जो जिन्होंने हमसे पूछे भीना हमारे ज रूश्य मंत्री को राखव जी सम्तिंग नाम है एक हमारे सच्छीवा लाइक सच्छीव मुख्य सच्छीव अश्वीनी साथ को और एक हमारे गुज्रात के सीम भुपिंद्र पटेल को यह पांच एप्लिकेशन आइंग टो पोस्ट रेजिस्टर आइडे के थुरू पोस्ट के थुरू और जो जो भी अपडेट्स होगे मैं आपको बताता रहूंगा ठीक है मुझे पता है मुझे पता है कि लाइक नब्बे से 90-95 लोगों को इस टोपिक के बारे में नहीं पता इसलिए मैं व्लोग बनाके आपको एजुकेट करता रहूंगा आप चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करो और यह शेयर करो ताकि लोगों को पता चले के देश में हो क्या रहा है अगर देखो अगर यह काईदा आ गया तो किसान को फासी खाने के अलावा आप चाहते हो के शेयर के पास विकास हो ठीक है आप चाहते हो वहाँ पे रैसिडेंट्स हो ठीक हर जगा अपर्टमेंट घर को ही आपको डाल देना है होस्पिटल बना देनी है अगर जमीन ही नहीं रहेगी तो खेती कहां से होगी अनाज कहां से आएगा किसान क्या 25-30-30 किलोमेटर दूर जाके खेत लेंगे और वहाँ पे करेंगे खेती शहर के पास जिनकी जमीने हैं उनका लाइक बेनिफिट ही यह है कि उनके पास एक कीमती जमीन है वह दुपेर को घर पे आके खाना भी खा सकते फिर अपनी जमीन पर जाके खेती भी कर सकत कि उनके बाप दादा चाहते तो वह जमीन उस जमाने में भी कीमती थी उसको बेच के आराम से कुछ भी कर सकते थे अपनी जिंदगी में लेकिन वह आधे बीमारी में चले गए और आधे थे वह गरीबी में चले गए और आधे को ठंग से कोई ट्रिटमेंट नहीं मिली उन कि के सबढ़ए उनको अपाटमेंट के रस्ता या सिवेज़ लेन गटर सब कुछ बनने की जनजटीं खतम हो गई, वो सरकार बना के दे रही है उनको सिर्फ अपाटमेंट बना के बेचना है बिल्डिंग्स बना के बेचना है, सोसाइटी बना के बेचना है सो ये काले काईदे है इसके खिलाफ मैं आवाज उठाने जा रहा हूँ जाए है, अगर मेरे फादर चाहते है तो वो भी ये जमीन लाखो करोड़ों में बेच के मज़े की जिंदगी, मर्सडीज में गुम सकते थे ब्यम डवल्य में गुम सकते थे, कुछ भी कर सकते थे लेकिन उन्होंने मेरे लिए बचा के रखी हमारी फैमिली के रिए बचा के रखी है, सरकारी काम यहाँ पे मेडम बोल जी है, दूसरी पोस्ट ओफिस में जा के पोस्ट करो यहाँ पे हमारी लिमिट हो चुचिए हम सिर्फ दिन के आठ ही पोस्ट करते है, रजिस्टर एड़ी वगएर वगएरा तो जा रहे है दूसरी ओफिस जो थोड़ी दूर है तो वी है पोस्टेड एक सोस्टर एक सोसी रुपे हुए और चैनल को भी सब्सक्राइब परो कि यह चीजे तुम्हें और कोई नहीं बताएगा कि भाई देश दुनिया में क्या चल रहा है तो जुड़े रहो मेरे साथ मैं आने वाले टाइम में वीडियो बना के मैं अपडेट करता रहूँगा कि और कितने कितने काले काईदे हैं जो किसान के गले में फासिका फंदा डाल रहे है तो मिलते अगले व्लोग में खुदा हाफिस खंज ऑाल डिए स्टब्स